इनके लबे रंगी की लिठावएं थी के जिसने खानी पीने के तालुक से जैसे ओजडी वगेरा और बट वगेरा के तालुक से के कुर्बानी के जानवरों में इन चीज का खाना कैसा है तो ओजडी का खाना हलाल जानवर के अंदर ये हराम है यानि ये उन हराम अजज़ा में से है जिनके खाने के मुमाने आते है जैसे बेहता हुआ खून वगेरा तो ये उसी के अंदर ओजडी है इसका खाना भी जाइज नहीं है और बट का जहां तक ताल्लोग भर भागाना जाइज है बट के लावयँ जो आते वगेरा हैं उसका खाना भी मना है वो भी खाई नहीं जाएगी, अचाँ खून के तालुक से, उस सिरी पाय वगेरा बारे में बहुत सारे लोग पूछते हैं, तो सिरी पाय वगेरा कुर्बानी के गोश्ट से ये खाना जाईज है, इस तरह ये भी सवाल एक आया था, कि कुर्बानी के जानवर में या खुद को खाना, जिस इसके दिलाने में भी कोई इतराज नहीं है दिला सकते हैं। खून जो हलाल जानवर का कुर्बानी की जानवर का होता है कपड़े पर चीट वगए रा जाती हैं। के बारे में भी एक सवाल था कि इसको अगर कपड़े पे लगने के बाद नमाज हो जाएगी या नहीं हो जाएगी तो खून का हुकम यह नजासत गलीजा का है या जो हुकम नजासत गलीजा का है कि कपड़े पे लगने के बाद उसमें कब नमाज होगी कब नहीं वही हुकम जानवर का लिहाज़ा इसको कपड़े पे लगने के बाद और अगर एक दिरहम के बराबरी उससे ज्यादा है तो ऐसी सूरत में नमाज नहीं होगी नमाज कपड़े बदलने के बाद ही अदा की जाएगी अचा है इसमें खून में एक हैतियात और भी है कि बाद लोग इससे जानी बचने से परेज ज्यादा करते नहीं है और इसके अंदर ज्यादा मुलवज रहते हैं तो जो बिला वज़ा यानि जिनका ये काम नहीं है गोश्त बगिरा बनाने का या कुर्बाने के तालिक सो और वो बचते नहीं है और खून की छीटे कपड़े पर या हाथ पर उ हराम है तो लहाँ अगर आपका हाथ बिलकुल पाक है तो उसे जवर ज़दस्ती खून के अंदर सनाना या खून को उसको छुवाना या कपड़ों फ़ुगयरा पर खून की छीटे आए तो उससे ना बचना या जान बूज कर खुपड़ों की छीटे लगाना या खून की लिप्त करना तो ये सारी बाते गुनहा की हैं इससे बचना चाहिए बहुत सारे लोग इसमें इत्याद नहीं करते बलके फैशन के तोर पे भी इसके अंदर ना खुन वगेरा अब लगाने की कोशिश करते हैं तागी मालूम चले कि इन्हों ने कितनी अगर वो काट ले या ना काटे हैं बहुत दिन से नहीं काटे ना हुन बड़े हो गए तो बाल और ना कहने काटने का मसध़ा है वो मुस्तभब है यानि ये काम करना बहतर है कि ये नाखुन और बाल ना काटे जाए कुर्वाने के दिनों मैं य Christie तारीक से लेकर कुर्बानी तक ये बाल नाखुन ना काटें ये मुस्तहब है अगर कोई ऐसा करेगा तो इसी पर अमल करें के ऐसा ना करें और अगर मामला ऐसा है कि कोई शक्स पीछे से पिछले महीने ही नाखुन वगिर उसने नहीं काटे थे या अब नाखुन इतने रहे हैं तो ऐसी सूरत में उसको काट लेना वाजिब है और जब वाजिब मुकाबले में आएगा मुस्तहब के तो फिर वाजिब पे अमल किया जाएगा और मुस्तहब को तरक कर दिया जाएगा शर्य उसूल यही है तो लहाज़ा ऐसी सूरत में आपको चाहिए कि अगर कि कि इतने बड़े हैं कि उसको देखने में उलजन मेंसोस होती है तो इस सूरत में भी उसको काटना काटा जा सकता अगर ओकाटेगा तो गुना नहीं है मगर यह कि मुस्ताब का तर्क करने वाला होगा ऐसा नहीं करना चाहिए एक बार ने पूछा था बड़े जानवर में हिस् साथ लोगों का होना जरूरी है बलके ऐसा नहीं है बड़े जानवर का हुकम यह है कि उसमें हर एक का हिस्सा साथमा कम से कम होना जरूरी है यानि साथ हिस्से जो होंगे साथ से जाइद नहीं हो सकते और अगर कोई कम लोग हैं लेकिन वो सब लोग मिलके साथ कर लेंगे त कोंगे हाज नहीं है सत्से कम नहीं हो सकते से मुराद ये है कि मिसाल आप समझें कि अगर कोई एक जन्वर 7 रूप का आता है तो इसका मतलब यह होता है कि वो साथ लोगों में डिवाइड होगा तो हर शक्स पर एक रुपे की मताएगी, तो इसका जो जानवर का सातवे हिस्सा बनेगा, वो एक रुपे बनेगा, तो अगर एक रुपे से कोई कम डालेगा, और बाकी या अगर कोई अठन नी डाले, और बाकी लोग देड़ रुपे डाले, तो ऐसी सूरत में तो कुर्बानी नहीं होगी क्योंकि एक एक शक्स का हिस्सा डालाए 50 पैसे ये 7 हिस्से से कम है लहाज साथ में हिस्से को मिनिमम है कि इससे कम कोई नहीं उसमें डाल सकता है अब ये एक मिसाल छोटी सी कि 7 रुपे का जानवर में 7 हिस्सा 1 रुपे का और बाकी 7 हिस्सा एक ले ले तो ये भी जाइज है अब जैसे बड़े जानवर में अपने कहा कि 5 या 6 लोग हो जाएंगी तो इसमें भी कोई हिस्से नहीं है अगर 5-6 लोग हो जाते हैं और हर एक का हिस्सा साथ हिस्से से ज्यादा है यानि जितना 7 लोगों में है यानि कोई मतलब कि कोई 2 हिस्से ले रहा है को तो इस सूरत में अगर जादा कर देते हैं तो कोई हरज नहीं है मसलाने एक जानवर है अगर कोई शक्स उसके अंदर जैसे 5 लोगों ने हिस्सा लिया मगर उसमें से एक शक्स ऐसा है कि वो डबल हिस्सा लेना चाहता है तो इसकी भी खुझाईश है तो अगर कोई शक्स बड़े जानवर के अंदर साथ लोग पूरे नहीं हो पाते लेकिन अगर किसी ने एक शक्स ने दो हिस्से ले लिए कि उसने एक अकीके का ले लिए अपना या अपने किसी घर वाले में किसी का अकीका करना चाहे तो भी ठीक है और अगर उसने खुद दो अपने रख लिए एक किसी और के घर की कुर्बानी वाजिब तो उसका करा एक अपना करा तो इसमें भी हरग नहीं है तो लिहादा बड़े जानवर के अंदर साथ लोगों का होना जरूरी नहीं है बलके हर एक का साथवा हिस्सा हो इससे कम ना हो और अगर एक शक्स दो हिस नहीं हिस्सा ले ले कोई तेन हिस्से ले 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 तो ये भी सूरत कम लोगों में भी वो कुर्बानी हो जाएगी आपने फरमाया था एक सवाल ये भी था कि छे लोग इसके अंदर जैसे जानवर लाते हैं तो इस सूरत में किस तरह कुर्वानी होगी तो अगर देख़ें च्छे लोग लाते हैं और इसमें वही बात है कि अगर कोई एक डबल हिस्सा ले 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 बाकी एक एक ले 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 तो भी दूरुस्त है और अगर इसमें से एक शक्स यानि सब एक एक हिस्सा ले और बाकी बचा हुआ एक हिस्सा सब मिलकर अगर इसाले सवाब के लिए सरकार एक भकरी की बड़ाबर हुदता है तो एसी कुरबानी के हिस्से में इसमें कोई रधा नहीं है मसलन यह च्छे लोग उने बड़ा जान्वर खरीदा उन्होंने सबने एक एक अपने इस्साप कुरबानी का ले लिए और सले की जाल हुदता नाम का है तो यह जाइज है और उसका गोश्ट बचा हुआ साब आपस में तक्सीम कर लेंगे अचा मरहूम के नाम की कुरबानी के बारे में भी आपका सवाल था कि अगर मरहूम के नाम की कुरबानी कराई जाएगी तो उसके गोश्ट का क्या हुकुम है तो मरहूम के नाम के कुर्बानी के गोश्ट के इसमें दो सूरते होती है अगर मरहूम के नाम आप रिसाले सवाब करना चाहते हैं जैसे अभी बयान हुआ कि एक हिस्सा आप जादा लेंगे किसी मरहूम अपने घर में किसी के भी नाम का और रिसाल सवाब गे लिए आप नफली तोर से करना चाहते हैं तो इसमे गोश्ट का वोई हुकुम है जो आपके गोश्ट का हुकुम है कि आपको अख्तियार आप इसके तीन हिस्से करें एक करें सारा बाट दें या आपके अख्तियारस में कोई हरत नहीं है और अगर मरहूम के नाम के कुर्बानी इस तरह है कि मरहूम ने वसीयत की थी कि आपको कुर्बानी करनी है या उसकी तरफ से कोई लाजम वाली कुर्बानी है तो ऐसी सूरत में आपको सारा गोष्ष तक्सीम करना होगा, आप उसको रख नहीं सकते मसला यह कि आपको कोई वकील बना कर गया है और कुर्बानी कराने के लिए उनका इंतिकाल होगा या उनकी तरफ सापको कुर्बानी करानी है या उन्होंने वसीयत की थी गुर्बानी करानी की तो ऐसी सूरत में तो आपको सारा गोश्ट गरीबों में तक्सीम करना होगा और इसके हलावा अगर आप अपने खुशी से कराना चाहते हैं लाजिम वाजब आपके उपर नहीं है उनको इसाले सवाब के लिए करवाना चाहते हैं तो वो गोश्ट भी आप चाहें खरीबों में रखें या वो सारा गोश्ट बाढ़ दें इसमें आपको इख्तियार इसमें शरन कोई हरज नहीं और ये बड़े जानवर में भी मरहुम के नाम का हिस्सा डाला जा सकता है